चले श्टार्ट करते हैं आज इक लास आज इक लास में हम देखेंगे income tax में income from house property का एक complete question जोगी बहुत ही महत्पूर्ण है तो वीडियो को बिना skip किये अंतर जरूर देखेंगे चले श्टार्ट करते हैं सबसे पहले question देखेंगे फिर इसको हम लोग solve करेंगे Dr. K. K. Bansal is owner of a big house the construction of which was completed on 31st March 2013 One half of the house is rented for residential purpose at Rs. 3000 per month One fourth of the house is used by Dr. Bansal for his profession and remaining one fourth is used for his own residence मतलब यहां पे एक मकान है और एक मकान के आधे भाग को इन्होंने किराय पे दिया है 3000 रुपया महिने पे और जो आधा बचा है उसका आधा मतलब one fourth वो अपने profession के लिए use कर रहे है मतलब यह doctor है तो अपना clinic में खोले होंगे और जो बचा one fourth portion मतलब आ रहा का आधा जो बचा उसमें यह self occupied मतलब खुद यह रह रहे हैं तो देखा जाए तो यहां पर जो valuation करना है हमको के अबल half portion जो किराय पे दिया किया है वो और जो remaining बच रहा है मतलब एक चौथाई भार जिसमें यह खुद रह रहे हैं वो क्योंकि यहां पर प्रोफेशन के लिए use कर रहे हैं उससे यहां पर कोई मतलब नहीं है कोशन आगे देखते हैं हम अब यहां पर देखिए पर दिया गया मतलब कर्स्ट्रक्शन कब कम्प्लीट हुआ यह दिया है लेकिन लोन का अमाउंट ना देख रहे हैं कि यह direct interest दिया गया है तो यह दर्ज़ा जो interest थी यह पूरे मकान के लिए होगा ग्राउंट रेंट है 4000 रुपीज एन्वल चार्ज है 10,000 रुपीज फायर इंसुरेंस प्रीमियम है 10,000 रुपीज calculate taxable income of Dr. K.K. बंसल under head income from house property for the assessment year 2021-22 यहाँ पे जो expenses में दिया गया है ground rent, annual charges, fire insurance, repair charges इन सबसे हमें कोई मतलब नहीं है यहाँ पे सिर्फ interest on loan और जो local tax है यादि municipal tax इसी से मतलब है अब चलिए इस कोशन को एक sword भी में समझते हैं उसके बाद इसको sword किया आएगा देखेगी Dr. K.K. बंसल का यह मकान है इसके आधे भाग को मतलब 1 by 2 पोर्षन को इन्होंने लेट आउट किया और लेट आउट किया तो actual rent इनको मिलना है 3,000 रुपीज पर मंथ यानि की 36,000 रुपीज और municipal value जो है पूरे मकान कर दिया है 90,000 रुपीज तो half portion का municipal value अगर हम लेगे तो 45,000 रुपीज होगा उसी तरह जो fair rent है वो पूरे मकान कर दिया गया है 95,000 रुपीज तो half portion का municipal value होगा 47,500 रुपीज और standard rent पूरे मकान कर दिया गया है 85,000 रुपीज यानि half portion का लेगे तो वो 42,500 रुपीज होगा मुनिस्पर tax की बात करें तो पूरे मकान का मुनिस्पर tax दे रखा है 7,000 रुपीज तो half portion का मुनिस्पर tax होगा 3500 रुपीज इंट्रेस्ट का लोन पूरे मकान का दिया गया है यहाँ पे 10,000 रुपीज यहाँ पे construction कब complete हुआ यह तो दिया है लेकिन लोन का amount नहीं दिया है तो इसी इंट्रेस्ट को हम जो मकान जिस तरह किराय पे दिया गया है याथ सर्फ एक और उसी ratio में उसको divide कर देगी हम तो यहाँ पे interest half portion का one by two का हो जाएगा 5000 रुपीज जो कि दर्जा पूरे मकान का तो आधी को लेटा उट किया तो आधी का हो गया पाँज अरुपे अब लिए जो आधा portion बचा है इसके दो भाग हो गए मतलब एक चौथा यह एक चौथा यह मतलब पूरे मकान का वन फोर्थ पोर्सन जो है यह अपना प्रोफेशन कर रहे है उसमें मतलब एक डॉक्टर है तो डॉक्टर से लेके टीनिक वगरा जो भी कुछ खोले होई है तो और जो बचा है रिमेंडिं रहे है उसका जो प्रोफेशन के लिए यूज कर रहे है उससे कोई मतलब यहां पर नहीं होता है तो सब्सक्राइब में मतलब होता नहीं है क्योंकि वहां पर जो ग्रॉस एनुवल वैल्यू होता है वो होता है निल यहां पर सिर्फ मतलब होता है इंट्रेस्ट आं लोन से तो यहां इंट्रेस्ट पूर्य मकान के लिए दिया गया है 10,000 रुपए और आधे को लेटाउट किया तो उसका पांच जा हुआ और वन फोर्थ पॉर्सन मतलब की जो आधे का आधा है उसका इंट्रेस्ट होगा 2,500 रुपेज मतलब 10,000 इन्टू 1 बाइ 4 और जो 2,500 है प्र को पाइब खुद रहना है तो यहां पर क्लेर कैट है कि जो लेक्टाउट इरोनिक किया है चार किलाया लिया है एक्ट्वर रेंग, मुनिस्पल वैल्यू, फेयर रेंग, इस्टेंडर रेंग, इसी चाबा में से कोई एक जीए भी होगा मतलब ग्रॉस एमें वैल्यू होग अब इसमें से हम ग्रॉस एनल वैल्यू निकालेंगों अगर एक्ट्वर रेंग, मुनिस्पल वैल्यू, फेयर रेंग, इस्टेंडर रेंग इन चारों में एक्ट्वर रेंग सबसे जादा होता तो ग्रॉस एनल वैल्यू होता बट यहां पर एक्ट्वर रेंग जादा नह अगर कम होगा तो जीए भी होगा मतलब ग्रॉस एनल वैर्यू होगा लेकिन यहां पर दिखें जो 47,500 आया है इस्टेंडर रेंट से अधिक है मतलब कि इस्टेंडर रेंट यहां 42,500 ही है इसका मतलब इस्टेंडर रेंट कम है जो तीनों में दिखाया उससे तब ऐसी 45,500 मतलब इस्टेंडर है तो यहां 42,500 जो है वो होगा हमारा ग्रॉस एनल वैल्यू चलिए आप पूशन को सॉल्ट करते हैं उसके लिए आप इसको रिमूब करेंगे हम लिखने पर यह ओपर कम्पूटिशन आप इलिकम फ्रॉम हाउस प्रॉपरिटी और के के बंसल फॉर दा असस्मेंट इयर 2021-22 सबसे पहले हाप पूर्शन लेते हैं जो की इनोंने लेट आउट किया है जिसका जीए भी अभी हम लोगों ने फाइंड किया 42,500 रुपे लेस मुनिस्पर टैक्स मतलब जो ही कोशर में लोकल टैक्स था वही मुनिस्पर टैक्स है तो वो यहाँ पे 7,000 पूरे मकान का दिया था तो हम आधा ही लेंगे त्यानी 3,500 आएगा 3,500 रुपे अब 42,500 में से हम 3,500 घटा देंगे तो आएगा 49,000 रुपे यह हमारा हो गया नेट अन्य वैल्यू या अन्य वैल्यू अब इसी में से हम डिदक्शन देंगे अंडर सक्षन 24 में जिसमें पहला है इस तर्म डिदक्शन अंडर सक्षन 24 यह जो होता है 30% मतलब निट इन्वल वैल्यू तो यहां पे निट इन्वल वैल्यू उन्तानीस जार है तो उन्तानीस जार का हम 30% कल्कुलेट करेंगे तो आएगा 11,700 रुपए दूसरा इड़क्षन है इंट्रेस्ट आन लून का तो कि पूरे मकान के लिए आखा दस जार तो आधे का होगा 5000 यानि 11,700 अब 5000 यानि 16,700 रुपए हम निट इन्वल वैल्यू मेंसे कर देंगे माइनस तो हमारा आएगा 22,300 रुपए यह होगा हमारा टैक्सेवर इंकम फ्रॉम हाउस प्रापरिटी इस दे नाम दे रहे क्योंकि दो इंकम एक लॉस आएगा तो उससे हम एड्जेस्ट करेंगे उसको भी दे देंगे तो यह माइनस भी लिख सकते हैं लाश में थोड़ा देखने में भी अच्छा लगएगा और सॉल्ट अबने ठीक रहेगा देखें अब वन फॉर्थ पॉर होता है वह होता है निल्ट उसमें से सिंफ माइनस होता है इंट्रेस्ट आन्नोन जो कि दर्शार पूरे मकान का दिया गया था तो यहां पे जो सेल्फ अकॉपाइड है वन बाई फोर्थ ही है यानि 2500 रुपे तो 2500 जो होगा यह हमारा आएगा लॉस प्रॉम हाउस प्रॉप है तो देखा जाए तो जो इंकम में ज्यादा है लॉस सम है तो हमारा इंकम में से लॉस को घटा देंगे तो हमारा आएगा टोटल इंकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी अब 22300 में से हम 2500 घटा देंगे तो आएगा 19800 रुपे यह हमारा फाइनल एंसर होगा अब इसके बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक कीजिए और जादा जादा सेयर कीजिए ताकि हर एक बच्चे तक बहुत सके अगर आपने अभी तक हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएए ताकि लेटिस् आद आपका समय सुभू